मिश्रा, श्रेयांश पाल। चलिए सब कुछ मस्त चल रहा है। तो आप पहले सवाल का जवाब दो, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ना, बोलो दिख रहा है कि नहीं? स्क्रीन पे जो प्रश्न दिख रहा है आप उसमें पहले प्रश्न का जवाब दो। चलो फटाफट सभी बच्चे, स्क्रीन पे जो प्रश्न दिख रहा है उसमें से फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए। ये देखिए ऑप्शन भी है आपके सामने, क्वेश्चन मैंने नीचे कर दिया। चलो फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब दो, क्या होगा कोई बताएगा? Zero point zero one upon zero point one plus zero point one upon zero point zero one, क्या होगा इसका आंसर भैया? चलो बता दो फटाफट कितना आएगा। अरे एक बार कोशिश कर लो गधू, क्या जाता है तुम्हारा कोशिश करने में। हाँ कुछ शर्मा रहे हैं ऐसे जैसे लग रहा है नहीं नहीं ससुराल में दुल्हन आई है, मुखड़ा दिखाने में शर्म लगती ना, बस वैसे इन लोग को लग रही, बहुत ज्यादा लग रही। चलो देखो इधर साइड में अर्पित त्रिपाठी वन में भी, विशाल शर्मा टाइम पास मत करो बच्चा, तुम देखो ना, निकल लो यहाँ से, जल्दी से निकल लो भाई, इनको ब्लॉक कर दो तो पाँच मिनट के लिए, उसके बाद ये हो सकता है एकदम से चले जाएं तो अच्छी बात है। हाँ क्योंकि जिन्हें हमारी बातें नहीं पसंद, हमारा काम नहीं पसंद, उनको हम बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। अच्छा लगे देखो, ना लगे ना देखो भाई, मैं तो कोशिश कर रहा हूँ पढ़ाने की, क्वेश्चन स्क्रीन पे दिया हूँ। अरे नालायक तुम उत्तर तो बताओ कम से कम, तुम्हें आ ही नहीं रहा है, उत्तर तो नहीं बता रहा है, टाइम पास लग रहा तुम्हें। हाँ क्वेश्चन स्क्रीन पे है, उत्तर नहीं दिया गधा अभी तक। सवाल तो दिख रहा तुमको शुरू से ही ना। सबसे पहला जवाब ए के ने बताया है वन का वी. ये वी क्या है भाई, यहाँ तो वी कोई ऑप्शन ही नहीं है, गलत है तुम्हारा, एकदम बिल्कुल गलत है। और कोई बताया? हर्षित पांडे बता रहे हैं डी, ठीक है भाई हर्षित जी। अर्पित त्रिपाठी, हर्ष गेमिंग, श्रेयांश, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है, मैंने इसका आप सभी से आंसर पूछा था, बहुत से लोगों ने कोशिश किया, बहुत से लोगों ने नहीं किया। जिन्होंने किया उनको भी धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं किया ना उनको और बड़का धन्यवाद। चलो लाइक ट्वेल्व, आज हम लोग पढ़ेंगे क्यूब रूट। वो तो मैं क्वेश्चन वैसे दे दिया था, अभी मैं इसको हटा दे रहा हूँ। आज हम लोग पढ़ेंगे क्या, क्यूब रूट। आप सभी घनमूल के बारे में परिचित हो चुके हैं, इसके पहले मैंने कई बार पढ़ाया है और उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा, है ना। प्रीति राज जी समझ में आ रहा है? कंचन मौर्य, ठीक है, अच्छी बात है। तो मैं तब तक लिख रहा हूँ, आप दूसरा सवाल भी देख लो इसमें स्क्रीन पे। चलो सेकंड का भी जवाब दे दो, फिर इसी में लगे हाथ। चलो कोशिश कर लो तो अच्छी बात है, बाकी तो मैं अपने टॉपिक पे चल ही रहा हूँ। जो टॉपिक हमें पढ़ाना है आज वो पढ़ाना नहीं था, वो तो मैंने पूछ लिया डिफॉल्ट में ऐसे ही। घन मूल, तो घन और ये आ, मूल नहीं, पहले संख्या लिखो। सेकंड का जवाब कोई बताएगा? भाई दो क्वेश्चन स्क्रीन पे दिख रहे हैं तुम्हें ना, मुझे भी दिख रहे हैं क्योंकि मैं भी पढ़ रहा हूँ। ये देखो कितना आएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड का जवाब कितना आएगा बच्चों, जल्दी बता दो, फटाफट बता दो फटाफट। चलो देखो इधर साइड में।
हाँ तो हम बात कर रहे थे घनमूल। आखिर घनमूल होता क्या है? आप लोगों ने कभी सोचा है? बिल्कुल सोचना भी मत, उसका कोई मतलब भी नहीं है। जो मतलब की बात है वो देखो इधर साइड में। चलो साथियों, जैसे ये क्वेश्चन है, चिन्ह तो कल मैं बताया था, बाकी चीजें मैं कल बताया था। एकदम छोटा सा आठ, आपको पता है, इससे परिचित हो आप सभी, क्योंकि आप सभी कक्षा आठ में पढ़े भी हो, आठवीं क्लास पढ़े हो ना सभी? हाँ सभी पढ़े हो ना भैया? चलो, बीरबल कुमार, पंकज वर्मा, मोहम्मद अशफाक जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। देव दुबे, चलो इसको मिटा देते हैं, हटा देते हैं स्क्रीन, क्वेश्चन जाने दो, इसका कोई मतलब नहीं। अब चलो मतलब पे आ जाओ, क्वेश्चन मैंने हटा दिया। चलो देखो इसका क्या करना है, हमें घनमूल निकालना है। घनमूल कैसे करेंगे देखो इधर साइड में समझो। सबसे पहले दिए हुए नंबर का हम फैक्टर करते हैं, फैक्टर मीन्स गुणनखंड करते हैं, और इसे आप सभी बचपन में ही पढ़ लियो, मैंने सिखाया है। हाँ गुणनखंड क्या होता है सभी जानते हो। देखो तो दो से इसको काटोगे, आपको पता है दो चौक आठ, फिर से दो से काटोगे दो दूना चार, और फिर से दो से दो एक कम दो। इस तरह से इसके जो फैक्टर होते हैं आठ के, वो कितने हुए हैं आप देखो, तीन टाइम आया है दो। और भैया घनमूल में तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं, आप समझ रहे हो कि नहीं? घनमूल में तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं, पेयर बनाते हैं, मतलब खुद दोनों प्राणी और वो भी साथ में, वो मतलब आप समझ रहे हो ना। अभी तो माननीय न्यायालय का भी फैसला आया था कि वो जो वर्ड है ना वो वैध है, अवैध नहीं है, मतलब चल सकता है। चलो देखो इधर समझो, एक पेयर बन रहा है, इसमें से एक दो बाहर निकल जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कितना, दो। बात समझ में आई ना? लेकिन मुसीबत वहां पे बनती है जहां पे ये पेयर नहीं बन पाते हैं तीन तीन के। समझ रहे हो ना सभी? प्रतिभा केसरवानी जी बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है। चलिए देखिए इधर साइड में, हाँ बच्चे चलो कम से कम आप अच्छा तो सोचे। देखो इधर साइड में ये हो गया। लेकिन अच्छा एक बात बताओ, अगर इसका वर्गमूल निकालते तो क्या होता, क्या आप जानते हो? जरा एक बार सोच के बताओ, अगर इसका हम वर्गमूल करते तो क्या होता? एक मिनट सोचो। देखो है तो बहुत बेसिक, क्योंकि हमारी क्लास ये उन्हीं के लिए होती है जिनको मैथ नहीं आता है। कुछ ऐसे भी गधे हैं जो सोचते हैं कक्षा पाँच वाले पढ़ा रहे हैं, ये कक्षा पाँच वाले को नहीं, कक्षा पाँच में पढ़ने वाले बच्चों के मम्मी पापा को पढ़ा रहे हैं, समझ रहे हो ना? क्योंकि वो कहीं पढ़ने नहीं जा सकते हैं, अध्यापक बनना चाहते हैं, घर बैठे बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उनकी मुसीबत है, ऐसी बीमारी है किसी से शेयर नहीं कर पा रहे हैं कि मुझे मैथ नहीं आ रही, छोटी छोटी चीज़ें नहीं आ रही, अगर जानेंगे तो उनके बच्चे भी हंसेंगे, इस वजह से वो किसी से बता ही नहीं पाते हैं, तो उनको हम पढ़ाते हैं, समझ रहे हो ना? PVR Study में जितने भी स्टूडेंट जुड़े हैं उनमें अधिकांश सब अठारह से अट्ठाईस से लेकर चालीस साल तक वाले, उनको पढ़ा रहे हैं। चलो देखो यहाँ पे अब कैसे करोगे, ये जरूरी है बताना क्योंकि बहुत से लोगों के कमेंट आते हैं। ये तो हो गया। अब क्या करोगे, हमें क्या करना, वर्गमूल। देखो दोनों में अंतर है, अगर आप ध्यान से देखो तो ये और ये में अंतर है, क्वेश्चन ये भी है। वो अंतर क्या है आपको शायद नहीं दिख रहा होगा, कोई बताएगा इसमें और इसमें क्या अंतर है जो मैंने लिखा है? कोई अंतर दिख रहा है क्या आपको? कोई अंतर दिख रहा है? मैं बता दूं क्योंकि टाइम नहीं ज्यादा। इसमें देखो बच्चा तीन है इसकी चुरकी पर और इस पे कुछ नहीं है। हाँ, इसकी चुरकी पर तीन लिखा, इस पे कुछ नहीं लिखा। अगर इस पे कुछ नहीं लिखा इसका मतलब इसका वर्गमूल निकालना है, लेकिन अगर यहाँ तीन लिखा है तो ये साइलेंट रूप में आपको बोल रहा है कि इसका घनमूल निकालना है। आप समझ रहे हो ना? बाकी अगर घनमूल लिखा जाए तो अच्छी बात है। चलिए देखिए इधर साइड में, अब समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। इसमें भी सेम टू सेम वैसे ही करते हैं। ये देखो इधर साइड में जैसे तीन बार आया था ऐसे कर लिया। इसमें पेयर दो दो का बनता है, अपना दोनों प्राणी बस, बाकी तीसरा नहीं। इसमें दोनों प्राणी के साथ वो भी रहता साथ में, समझ रहे हो ना? कुल मिला के तीन पेयर बनता है। जो समझने वाले वो समझ गए और जो बच्चे हैं उनको समझना भी नहीं है। चलो तो इसमें कितना बन रहा है, एक जोड़ा बन रहा है ना, तो जो जोड़ा बन रहा है उसको बाहर निकाल दोगे, ये हो गया आजाद हो गया। और भाई इनका कोई जोड़ा है नहीं, अकेले बेचारे थे, क्या करेंगे, ये वर्गमूल के अंदर में ही रहेंगे। इस तरह से ये इसका आंसर होगा। बात समझ में आई ना? संख्या वही है, उत्तर अलग अलग है क्योंकि कार्य अलग अलग हो रहा है। ये घनमूल है, ये वर्गमूल है, और ये ये भैया दोनों में कॉमन है। ये नारद जी हैं, ये सबके बीच में रहते हैं। मतलब फैक्टर वैसे ही करना है, उसमें कोई अंतर नहीं है, समझ रहे हो ना? फैक्टर वैसे ही करना है। दीपक चौहान, राधे कृष्णा, ठीक है भैया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। सभी समझ पाए ना? तो एक बार मैं अपनी आवाज सुन लूं। मतलब फैक्टर वैसे ही करना है, उसमें कोई अंतर नहीं, समझ रहे हो ना? चलो आवाज हमारी सही आ रही है, इसका मतलब तो ये था घनमूल। घनमूल की शुरुआत यहीं से होती है क्योंकि सबसे छोटी जो संख्या होती है पूर्ण घन, वो क्या होती है बताओ? चलो सभी बताओ, सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या क्या होगी? चलो जल्दी करो, फटाफट बता दो सभी। What is the smallest perfect cube number? English में तो भाई ऐसे बोलेंगे ना, मुझे भी कुछ कुछ आने लगा है। पूनम कुमारी जी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं हम, बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आपके जैसे स्टूडेंट देखते हैं कम से कम। चलो चलिए।
आ रहा ना सभी को समझ में? रणविजय सिंह देखो बच्चा, जितना मेहनत तुम कमेंट करने में कर रहे हो ना, स्टाइल में बढ़िया मेकअप वेकअप लगा के, उतना दिमाग तुम पढ़ाई में लगा लो बच्चा। हाँ समझ रहे हो ना, सीधा सीधा बात लिखो तब भी अच्छा लगेगा। सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या, मैंने पूछा सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या, देखो जो चार बता रहे हैं भाई, सबसे सही जवाब है और सबसे पहले जो आया वो है एक ए का, और प्रतिभा केसरवानी का भी सही है, प्रतिभा केसरवानी का भी सही है। विशाल शर्मा तुम आ गए फिर, चलो ठीक है, आप शांति से पढ़ना, अच्छी बात है। सबसे छोटी जो पूर्ण घन संख्या है बचवा वो आठ है। जो लोग चार बता रहे हैं वो ध्यान दें, अगर तुम चार का घनमूल करोगे ना बच्चा तो इसका घनमूल नहीं होगा, करके देखो दशमलव में आएगा, फिर थोड़ी कहानी बड़ी हो जाएगी, मैं अभी बताऊंगा नहीं इसको, ठीक है। तो ये सबसे छोटी क्या है, ये पूर्ण वर्ग संख्या है, आप ये बोल सकते हो, हाँ पूर्ण वर्ग संख्या है सबसे छोटी। और ये सबसे छोटी क्या है, पूर्ण घन संख्या, क्योंकि इसका घनमूल दो होता है और इसका वर्गमूल दो होता है। आप समझ रहे हो ना, इसके पीछे जितने हैं वो ना तो पूर्ण वर्ग है ना पूर्ण घन है, वो सब पार्टी से बाहर है। जैसे तीन हो गया, दो हो गया, एक हो गया, और शून्य की तो यहाँ कोई बात ही नहीं है, उसकी कोई औकात ही नहीं यहाँ रुकने की, समझ रहे हो ना। तो याद रखना सभी, सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या कंपटीशन में पूछ लिया जाता है, अध्यापक भर्ती परीक्षा में पूछ लिया जाता है, बड़े बड़े एग्जाम में पूछ लिया जाता है, लोग खोपड़ी पकड़ के बैठ जाते हैं और गलत करके आ जाते हैं। सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या आठ, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या चार, समझ गए ना। अच्छा एक बात बताओ, एक और भी क्वेश्चन ऐसे आता है इसी तरह का, कौन सी ऐसी संख्या जो सम भी है और अभाज्य भी है? बहुत रियर केस में ये बनता है, एक ही है, बाकी और कोई संख्या ऐसी है नहीं कि जो सम हो और अभाज्य हो, समझ रहे हो ना। मैंने कई बार बताया है, उसी तरह से है जैसे रावण की नगरी में विभीषण, हाँ सब वहां रावण की पूजा करते थे और वो प्रभु श्री रामचंद्र जी की पूजा किया करते थे, बिल्कुल वैसे ही थे अकेले, है ना, बस वैसे ही। छोटू यादव, और भाई छोटू ठीक हो? अच्छा मुझे एक बात बताओ, बुरा मत मानना, क्या आप सच में छोटे हो या फिर आपका नाम ही छोटा रखा गया है? हाँ? ये घर वालों की बहुत बड़ी कमी है, नाम छोटू रख दिए, अब बच्चा बड़ा हो गया तभी लोग छोटू ही बोल रहे हैं, अंदर अंदर तो जल रहा है, गाली भले दे रहा है लेकिन क्या करें, नाम ही ऐसा है। चलो देखो इधर, अब अगला नंबर सत्ताईस, क्योंकि हमें एकदम शुरू से सीखना है, क्योंकि हमें एकदम जीरो से आपको सिखाना है, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, हाँ सिखाना तो जीरो से है। और आपके जो भी साथी हैं पढ़ने वाले, सबको बता दो कि PVR Study में बिल्कुल फ्री क्लास चल रही रात के नौ बजे से लाइव, और ये वीडियो बाद में नहीं देख पाएंगे कतई, कल तो पक्का नहीं देख पाओगे, जो लाइव में आए सिर्फ वही पढ़ेंगे। तो बड़े चालाक बनते हैं ना, बाद में आके डाउनलोड कर लेते हैं चुपके से चोर जैसे, हाँ हम बेवकूफ हैं आके चिल्लाते हैं फाए फाए यहाँ पे। चलो देखो लाइव के टाइम पे आओ पढ़ो। चलो।
इसके फैक्टर करेंगे, गुणनखंड करेंगे, ये तीन नवा सत्ताईस, तीन त्रिक का नौ और तीन एक कम तीन। जिनको नहीं पता ये फैक्टर क्या है ना, मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया, वहाँ से जाके पढ़ लो। पिछली क्लास में पढ़ाया, वहाँ जाके पढ़ लो फैक्टर क्या है। उसके बाद यहाँ पे आ जाओ, अब थोड़ा सा लेवल बढ़ेगा, ऐसा नहीं कि हम ये तीन पाँच करेंगे दिन भर, अभी बड़े क्वेश्चन देंगे ना तो बैठ जाओगे। चलो देखो, सविता भाटी, ठीक है, बहुत अच्छा, धन्यवाद आपको। बाबूराम चौहान, मजा आ रही ना बच्चा? इनमें तीन तीन का पेयर बनेगा, तीन का जोड़ा बनेगा, एक जोड़ा में से एक गिनती यहाँ आएगी, ये आंसर हो जाएगा। ये हो गया ना। अच्छा, इसी तरह से आप लोग एक और कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट जा रहा हूँ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। सीमा तिवारी बोल रही हैं आज बहुत अच्छा दिख रहा है। हाँ, बहुत हमारे ऐसे भी पुराने स्टूडेंट हैं जो बड़ी मुसीबत में जिए पले हैं। हाँ, जैसे होता नहीं, कुछ बच्चे होते हैं, जैसे किसी माँ बाप के मान लीजिए पेरेंट्स के चार बच्चे हैं, तो जो सबसे बड़े हैं, छोटे बड़ी मुसीबत में पले होते हैं, बाद में थोड़ा चेंज हो गया सिस्टम, हाँ, लोग मज़े में आ गए, जो नए वाले बच्चे हैं तो मुसीबत नहीं समझते हैं, तो बस वही हाल है। PVR Study में जितने भी लगभग एक लाख स्टूडेंट हैं वो बड़ी मुसीबत में हमारे साथ रहे हैं, क्योंकि पहले दिखता भी नहीं था ऐसा, हमारी स्क्रीन रहती थी। आज तो बहुत कुछ बदल चुका है, हमें लग रहा है ये भी उसी में से है। अच्छा ये बताओ, इसमें तीन थी शून्य बढ़ा दिया, अब क्या होगा? सोच के बताओ क्या होगा। इसमें मैंने तीन जीरो बढ़ा दिया, अब क्या होगा? कोई बताएगा? दीपक चौहान जी बताइए। रणविजय सिंह, छोटू भाई, अवनीश सिंह, प्रतिभा केसरवानी। अभाज्य वाले क्वेश्चन का आंसर दो है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या सम और अभाज्य संख्या दो है, दो दो टू, वन के बाद टू। चलो समझ में आ रहा आज? सबका टाइम आता है, हमारा भी आ गया। नहीं भाई अभी नहीं आया। वो कौन सा मैंने बताया था ना वो लाइन स्टार्टिंग में, बहुत सी जीत बाकी है अभी, बहुत से हार बाकी है अभी, बहुत से जीत बाकी है, बहुत से हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। यहाँ से चले थे एक नई मंजिल के लिए, ये तो एक पन्ना है मेरे साथियों, अभी तो उस मंजिल की पूरी किताब बाकी है। तो अभी टाइम नहीं आया, अभी बहुत टाइम है आने में। चलो यहाँ भी तीन जीरो बढ़ा लो, इसके गुणनखंड करो, ठीक। मैंने सही लिखा था ना, तीन नौ सत्ताईस, फिर से काटेंगे, आ, तीन तरीका नौ, फिर से काटेंगे। क्यों सही है जा रहा है कि गड़बड़ हो रहा है ये? हाँ दीपक चौहान, प्रतिभा केसरवानी, अकबर अली। देखो हाँ इसमें थोड़ा जुगाड़ बता देते हैं आपको, क्योंकि हमारे इंडिया में बहुत कुछ जुगाड़ से ही होता है। हाँ बहुत सारे बड़े बड़े काम जुगाड़ से हो जाते हैं इस देश में, तो इसको सब मत करो, जुगाड़ समझ लो। देखो तुम जुगाड़ समझ लो बच्चा, इसको तो मिटा देते हैं, जाने दो। आजकल नेताओं की कुर्सी भी जुगाड़ से चल रही है। यहाँ पे बात करेंगे तो हमारे पास हर पार्टी के स्टूडेंट हैं और वो कुछ गरियाने लगेंगे, कुछ भाग जाएंगे, कहेंगे ये तो फलानी पार्टी का है। हाँ तो इसलिए वो बात नहीं करते हैं, मतलब की बात ये करते हैं, आपको जुगाड़ बताते हैं। देखो इधर जुगाड़ ये है कि जैसे 27 आपने देखा, इसका घनमूल कितना आया था? 3 आया था, आया था ना। अगर इसके साथ में 3 जीरो बढ़ गया, कितना जीरो? 3 जीरो, तो हमें यह पता है इसमें 3 3 का जोड़ा बनता है। जैसे अगर 1000 में है, इसका घनमूल करना है तो इसका क्या होता है बच्चा? 10 होता है। क्या होता है? 10। तो अगर इसका घनमूल 3 है तो इसका घनमूल क्या होगा बचवा? देखो 27 का तो 3 हो जाएगा और जो 3 थी सुनना है ना, उसका एक जोड़ा बनेगा, एक जीरो बढ़ जाएगा, इसलिए यहाँ क्या हो जाएगा? 30। जुगाड़ समझ गए ना? विशाल यादव जी गुड इवनिंग, बहुत अच्छी टाइम पे आए हो, समझ में आया? बुझा उझा रहा भाई बिहारी लोग? हम्म? अरे भाई यूपी वाले तुम लोग के कुछ समझ में आता है ना। अब देखो ये हो गया, एक और जुगाड़ वाला देखो, एक और देखो जुगाड़ वाला, क्योंकि हर चीज आपको पढ़ना है, बेसिक तो पढ़ना ही है, लेकिन थोड़ा बहुत जुगाड़ भी होना चाहिए। देखो समझो अगला, सभी जवाब देना। एक ये है बच्चा, जैसे मैंने 8 लिखा था ना अभी, 8 का घनमूल सभी जानते हो, जानते हो ना? तो चलो फिर लगे हाथ, इसको भी कर लेते हैं। ये 8 था, 8 का घनमूल होता है 2, कितना होता है? 2। और अगर 8 के बाद में 3 शून्य बढ़ा दे तो भैया 8 का घनमूल तो 2 हो गया बचवा, और जो 3 थी शून्य था ना उससे एक शून्य बाहर आ जाएगा और ये 20 हो जाएगा इसका आंसर। बोलो सही है कि नहीं? सही है कि नहीं भाई? देखो अगर मैं सिर्फ पढ़ाऊंगा तो बच्चे रुकते हैं, मुझे पता है। अगर मैं बातचीत किया, कमेंट पढ़ा, सब भाग जाएंगे, तो मैं कमेंट पढ़ूंगा ही नहीं काहे को। हाँ जैसे रोगी के मन भावे वैसे वैद्य बतावे, जानते हो कि नहीं? तो बस चलो फिर आगे बढ़ते रहो। ये मैं टेक्निक बता रहा हूँ जुगाड़, जिनको याद करवाया था वर्गमूल घनमूल उनके लिए है, और जिनको नहीं याद है भाई तुम भी कुछ मेहनत करो यार, हाँ नहीं तो शादी ब्याह ना हो जो जुग चलता है आजकल। देखो इधर जैसे हमारा नहीं हो रहा है, इधर देखो।
अगला तीन तरीका नौ तरीक सत्ताईस, चार चौका सोलह चौका चौसठ, चलो चौसठ, इसका कितना आएगा? चलो बताओ। देखो अरे वो मजाक में बोल रहे थे, हो रहा है भाई मुझे करना ही नहीं, चलो बेइज्जती इतनी बड़ी नहीं। कितना आएगा? चार ना आएगा कि नहीं आएगा ना? तो अगर हम ये चौसठ लिखें और इसके बगल तीन शून्य बढ़ा दें और बोलें चल बच्चा इसका बताओ, तो कितना आएगा? देखो सीधी सी बात है, इसका तो हो जाएगा चार, हाँ, और ये जो तीन ठी शून्य है ना इससे एक जीरो बढ़ जाएगा, इसका हो जाएगा चालीस। बोलो सभी को ये जुगाड़ समझ में आया कि नहीं? हाँ, श्रेयांश पटेल आ रहा समझ में? रंजन कुमार, अंकित, हरिओम, भाई तुम लोग क्लास को लाइक कर नहीं कर रहे बाबू, हाँ कुछ आरती वारती उतारनी पड़ेगी का? जितने भी साथी जुड़े हैं जल्दी से इस सेशन को लाइक कर दें, तुरंत कर दें। क्लास का ऊपर ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके कमेंट को हटा दो स्क्रीन से, हाँ कमेंट हट जाएगा, चैनल का नाम दिखेगा, ऊपर अंगूठा है, इसे ऐसे वाला ही दबाना, आई वाले ना दबाना, हाँ? नहीं पाप होगा बहुत बड़ा। ऐसे तुरंत कर दो फट से। चलो काफी समझदार हो आप लोग, बताते दो समझते पांच हो। चलो हो गया, सभी बताएं करके, झूठ ना बोलना कि हाँ मैंने कर दिया, नहीं तो मैं देख रहा हूँ ये गंदा कपड़ा बहुत गंदा आ रहा है, मुंह में फेंक के मारूंगा, तो जान रहे हो क्या होगा? चलो आगे समझ लो क्या होगा। बहुत बदबू इसमें आती है अजीब टाइप का, क्योंकि इसमें ना केमिकल, पानी, सूखा बहुत चीज मिश्रित रहता है। जितेंद्र खपड़ का नाम है भाई, बड़ा खतरनाक है, जितेंद्र खपेड़। मातो क्रिएशन आ गए आप। चलो अगला देखो एक और छोटा सा, 125 है ना भैया, ये 125 का घनमूल क्या होगा आप सबको याद है, क्योंकि कल मैं याद करवाया था, कल मैं यही करवाया था ना, जो कल वाली क्लास नहीं देखे वो देख लें जा करके। 125 किसका घन है बताओ, 125 किसका घन है? मैंने कल पढ़ाया था, शुरू में ही आया था, आया था ना, हाँ कल आया था ना। तो 125 का घनमूल अगर तुम बता लोगे तो इसको 1000 से गुणा कर लो। अच्छा एक नया जुगाड़ मेरे दिमाग में आ रहा है, एक नया जुगाड़ आ रहा है, वो क्या पता है, इधर देखो, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, 125 गुणा 1000, ये लो, ये लो, एक नया जुगाड़ आ गया दिमाग में, लिख सकते हैं ना। हाँ वैसे थोड़ा कम क्लियर हो रहा था ऐसे, और फरी आएगा अच्छा सा। ये कौन सा वर्ड है बताओ? सुने हो पहले के जमाना में आज ही से मैंने सुना था, हरियाणा मतलब भी देखने का ही मतलब है। देखो इसका क्या आएगा, 125 का क्या होगा 5, और 1000 का घनमूल 10 होता है, इस तरह से बचवा आपका 50 आ जाएगा।
बोलो आया समझ में? आया तो छाप लो फटाफट, देर ना करो भाई। Chhotu Yadav, Ankit Kumar, Harshit Pandey, R R P music, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड वेरी गुड। कोशिश करते रहो भाई, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती। तो कोशिश करने में काहे नानी मर रही है भाई, जिनकी है ना मारो, जिनकी नहीं है उनकी तो जाने दो। चलो इसका पांच आएगा। ये तुम लोगों को याद होगा क्योंकि कल मैंने याद करवाया था, पच्चीस तक का घन लिखवाया था, लिखवाया था ना। तो चलो इसी में लगे हाथ अठारह का घन बता दो, सभी बता दो अठारह का घन क्या होगा। संजय लोधी जी बताइए, महेंद्र सैनी बहुत अच्छे, वेरी गुड, अच्छा किए जो आ गए तुम। चलो अठारह का मैंने घन पूछा, ऐसा लग रहा है कोई बहुत बड़ा पाप कर दिया, सब साइलेंट हो गए एकदम से। हाँ? ये चल वल रहा है मार्कर वार्कर कि नहीं चल रहा है भाई? चल रहा है, चलो। हाँ रुके रहो तुम, ईयरफोन लगाए बैठे ना रहो, नहीं सुनाई नहीं पड़ेगा। इधर देखिए आप लोग, अगला देखिए, अगला ध्यान दीजिए इधर साइड में। सभी को याद है? कोई बताया? सबसे पहले कौन बताया उसको इनाम मिलेगा अभी बहुत बड़ा वाला। देखो सबसे पहले ए के ने बताया भाई, ए के बहुत मेहनत कर रहे हैं, वेरी गुड। प्रीतम यादव बहुत अच्छे, सुबोध कुमार ठीक है, चलो अच्छी बात है, जाने दो, जो गया सो जाने दो। चलो पांच तक हो गया था ना, छः छक छत्तीस, छक्का कितना होता है दो सौ सोलह, ये तीन सौ तिरालीस। ये बताओ बच्चा तीन सौ तिरालीस किसका घन है? चलो तीन सौ तिरालीस किसका घन है बताइए, जवाब दीजिए, नंबर फाइंड करिए जिसका घन तीन सौ तिरालीस है। चलिए बताइए, जल्दी करिए फटाफट, देर ना करो भैया, ऐसे मजा नहीं आ रही बिल्कुल भी, ये जान लो। अगर मैथ सीखना है तो पागल बनना पड़ेगा हमारी तरह, ऐसे खोपड़ी पटक पटक के। आपको पता है ना रात के दो बजे भी हम लाइव लगा देते कभी कभी, बस खोपड़ी सनकने की बात है। और ऐसे नहीं हमारे बच्चे कम पागल नहीं है, वो भी आ जाते हैं, कम से कम सौ डेढ़ सौ बच्चे आ जाते हैं रात के एक बजे दो बजे, चाहे जब लगा दो लाइव, वो तैयार रहते हैं। चलो, और उम्मीद अगर तुम लोगों को कोई प्रकार कंफ्यूजन है तो संडे को आ जाना रात दो बजे से। चलो अलार्म लगा देना, उठ जाना। देखो इसका क्या होगा, इसका साथ होगा, सभी जानते हैं, भारती लहरी, चंद्र प्रकाश, डी के चौधरी, अनूप कुमार, बहुत अच्छे, वेरी गुड। इसका साथ होगा क्योंकि हमने आपको कल रटाया था, याद कराया था, लिखाया था कि बचवा लिख लो बबुआ कि सात का जो क्यूब है वो तीन सौ तिरालीस होगा। ये मैंने कल करवाया था, तो जिनके खोपड़ी में बसा है ये रखे हैं, उनको पता है कि ये होगा, ठीक है। और जिनको नहीं पता है वो ये खचाना शुरू कर दिए होंगे ऐसे ऐसे, हाँ ऐसे ऐसे, तो आधा घंटा तो काट ही नहीं पाए होंगे। पहले तो तीन से काटे होंगे, तीन से कटेगा ही नहीं, हाँ तीन से काटे होंगे, तीन से कटेगा नहीं, फिर चार से पाँच से छः से कहीं सात पे पहुंचे होंगे तो दो मिनट लग जाएगा, बता ही नहीं पाएंगे। इसलिए याद करके रखो, समझ रहे हो ना, याद करके रखो, क्योंकि ये फैक्टर वगैरह करना गुणनखंड ऐसे आसान नहीं होता कि फट से आ जाएगा। यहाँ सेकंडों में काम होता है, इतनी बड़ा कंपटीशन है। हाँ एक ही ऑटो भी चलाना सड़क पे ना, उसमें भी चार गाली होती है। कभी देखे हो कि नहीं ऑटो वालों को, मौत की गोद में बैठकर गाड़ी चलाने वाले, कैसे सुने हो कि नहीं हो, लिखे रहते ऑटो वाले, मौत की गोद में बैठकर रोटी कमाने वाले, खुदा सलामत रखे तुझे है गाड़ी चलाने वाले। वो क्या करते हैं, गोदी में दो लोग को बैठा लेते हैं बगल से। ये हमारे यूपी की हाल। चलो आगे, इसका साथ हो गया ना, इसको देखो, ये कौन सी मुसीबत इसमें आ गई, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा, सात, एक हजार का दस, फाइनल में सत्तर आएगा। कितना आएगा, सत्तर आएगा। भाई सबसे पहले भारती लहरी ने बताया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हरिओम जी, राम परवेश महतो, अनूप, भाई देखो जितने लोग के कमेंट आ रहे हैं सिर्फ उतने के ही आ रहे हैं। हाँ ये लोग टॉपर बन के आए थे भगवान के यहाँ से कहा। हाँ ये कुछ तो ऐसे नालायक टाइप के बैठे हैं, बोल ही नहीं रहे, कुछ नहीं बोल रहे। हाँ भले मन ही मन गरिया रहे होंगे, नालायक बोल रहा है। भाई देखो यार प्यार से बोलते हैं, क्योंकि आप ही लोग तो हमारे सब कुछ हो। हाँ आप ही के लिए तो सब कुछ मैं कर रहा हूँ, दिन रात जो भी हो रहा है। देखो चीजें बदल रहा हूँ लगातार। जे टू मोबाइल से देखो कैमरे तक आ गया, डिजिटल बोर्ड तक आ रहा है, लेकिन सब चीजें आप ही के लिए तो हो रही ना। चलो सभी साथी सेशन को लाइक जरूर करो, फटाफट, देर ना करो। तो ये समझ में आ गया, जिस तरह से तीन सौ तिरालीस का घनमूल सात होता है, उसी तरह से आप इसको तीन सौ तिरालीस को अलग कर सकते हो, एक हजार को अलग कर सकते हो। तीन सौ तिरालीस का घनमूल सात हो जाएगा, एक हजार का दस हो जाएगा, दोनों का गुणा कर लोगे सत्तर हो जाएगा। अगर तुम काट पीट करोगे इसका ना तो बहुत बड़ा हो जाएगा, टाइम लगेगा। समझ रहे हो ये जुगाड़ ना सभी? चलो अर्चना राय आ रहा समझ में? देखो मुझे लगता है ना कभी कभी मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलता हूँ, मुझे भी गलानी होती है, लेकिन तुम लोग ऐसे करते हो तो बोलना पड़ता है। चलो पूरा मिटा दो। अच्छा एक बात बताओ, ईमानदारी से सभी बताना, कसम अगर दे दूं तो ये गलत बात है, कसम नहीं रखूंगा मैं, क्योंकि कहते हैं ना अगर कसमें सच होती तो सबसे पहले खुदा मरता। भगवान की कसम, खुदा की कसम लोग बहुत खाते हैं, चाहे वो प्यार की बात हो चाहे और कोई सिंपल वाली बात हो, लेकिन भगवान कभी मरता ही नहीं। देखो इधर अगला क्या है, हम स्टेप बाय स्टेप ही चलेंगे। सात सौ उनतीस मैं पूछने वाला ये था कि कल मैंने बच्चा तुम लोगों को घन याद करवाया था, ऐसे हाँ कल याद करवाया था, पच्चीस तक का लिखवाया था। तो जिसको जिसको याद हो गया वो बोले यस, जिन्होंने याद कर लिया वो बोले यस, और जिन्होंने नहीं किया वो बोले नो। हाँ, और जो कल आए ही नहीं थे, ईमानदारी से कल नहीं आए थे, वो ओ लिखेंगे, ओ फॉर आउल। आउल से ही शुरू होती ना स्पेलिंग, मतलब उल्लू। चलो बताओ कितना आएगा भाई? हर्षित पांडे, प्रतिभा केसरवानी, एक याद हो गया, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे। शिवा सिंह, अंकित, रणविजय। अरे एक बात और सुन लो, जो झूठाई में यस यस बोल रहे हैं ना, अभी पूछेंगे भी, पूछेंगे भी, जान लो, इसलिए झूठ नहीं बोलना। देखो कितने चालाक बच्चे हैं। हम्म, मैं देखा था इन सबका कमेंट, कल आए थे ये, आज बोल रहे हैं नहीं हम आए नहीं थे, मतलब उल्लू बन गए एक के दिन में। कमाल है यार। मुझे पता है जो जो कल आए थे और आज बोल रहे नहीं आए थे, मैं पहचान रहा हूँ, एक एक का थोबड़ा पहचान रहा हूँ। चलो देखो इधर आगे समझो, ये हो गया तो इसका तो नौ होगा, जिस तरह से सात सौ उनतीस का क्या होगा, नौ होगा, उसी तरह से आप इधर वाला भी कर सकते हो। हाँ आरपी बॉय भाई ऐसा काहे लिखते हो खतरनाक नाम। देखो इधर साइड में, ठीक है, ये नौ का घन है सात सौ उनतीस, किसका है, नौ का, नौ नौ इक्यासी नवैया सात सौ उनतीस होता है, नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन को नाइन से मल्टीपल करोगे सेवन ट्वेंटी नाइन आएगा, तो इसका तो आंसर नाइन हो गया। और लेकिन अगर तुम्हें खुदा ना खास्ता ऐसे कहीं मिल गया, याद रखना शून्य तीन होना चाहिए, अगर दो जीरो है तो मामला अटक जाएगा, फिर नहीं जाएगा आगे, फिर जाएगा दशमलव में जाएगा, फिर थोड़ा मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। इधर समझो, तो ये क्या होगा सात सौ उनतीस, और इसको एक हजार से मल्टीपल कर लो बच्चा, तोड़ लो दो भाग में, बांट दो बराबर बराबर, फिर क्या करोगे आगे देखो, समझते चलो। सात सौ उनतीस का पता है नौ होगा और एक हजार का दस होगा, दोनों में गुणा कर लो नब्बे हो जाएगा। और जिनकी खोपड़ी काम नहीं कर रही कि ये नब्बे सही लिखा है गलत लिखा है ना, वो इसको कर लें, का नब्बे को तीन बार गुणा कर लें, गुणा करके थोड़ा अपना सिर पे हाथ रख के देखें आ रहा है बराबर कि नहीं। हाँ, इसको तीनों को जब तुम गुणा करोगे तो यही आएगा, ये सात सौ उनतीस और तीन ठी शून्य आएगा। समझ में आया ना सभी को? आया ना समझ में? आप काहे भाई किसी को परेशान कर रहे हो, जो खुश है उनको खुश रहने दो ना। हाँ नहीं नहीं, खुश रहो भाई, तुम खुश रहो, खुश रहो।
चलो इधर साइड में भाई, जो खुश हो रहे हैं उनको खुश होने दो, खुशी तो जिंदगी है। चलो ये हो गया ना, समझ में आया ना सभी को? हाँ, लेकिन हद से ज्यादा नहीं, नहीं पागल हो जाओगे। अब ये हो क्या रहा है इतना देर से, मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा है, इसको बंद करो अब। अब चलो कुछ बड़ा बड़ा आगे बढ़ते हैं लेकर के। हाँ, जैसे कोई नंबर बताओ, मैंने कुछ क्वेश्चंस लिखे थे, एक मिनट रुको। अब ये छोटे छोटे नहीं होंगे, अब बड़े में चलेंगे हम लोग। जितने भी नए साथी हमारे जुड़े हैं जल्दी से इस क्लास को लाइक कर दें और भैया सभी अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो बाबू, एक मिनट के लिए जल्दी से कर दो। मैं क्वेश्चन लेके आता हूँ, जो क्वेश्चन मैंने कुछ लिखे हैं थोड़े से अच्छे से आपके लिए कि मैं आपको शुरू से समझा सकूं। हाँ चलो हो गया ना, ठीक है, तो चलें आगे। सभी बच्चे जल्दी से फटाफट इस क्लास को शेयर कर दो, आपके पास दो मिनट का टाइम है। महेंद्र सैनी ग्रुप डी की क्लास देखो बच्चा, जो पढ़ा रहे हैं पहले इसको पढ़ लो आप, इसी में सब हो जाएगा, डी सी सब। चलो जल्दी करो फटाफट, अगर कोई समस्या है तो बता दो, बिल्कुल टेंशन मत लेना। चलो दिख रहा ना अच्छा, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना? ओके, ज़्यादा ऊपर जा रहा है क्या ये? चलो ठीक है, ओके ठीक है, ठीक है, ओके। सभी साथी जल्दी से इस सेशन को लाइक करिए और शेयर करिए। मैं तो कैमरा थोड़ा सेट करता हूँ क्योंकि उधर साइड ज़्यादा निकल रहा था। चलो जाना नहीं, कहीं भी जाना नहीं, बिल्कुल टेंशन मत लेना। जितेंद्र जी बिल्कुल मैं आ गया, आ गया, मैं आ गया, आ गया। चलो एक छोटा सा ये बताओ बात, छोटी सी है एकदम नन्ही सी, आ, वो क्या है, इधर साइड देखो, देखो देखो सभी देखो, वो ये है कि बच्चा बारह का घन क्या होगा। हाँ कल मैंने याद करवाया था ना तुम्हें, याद करवाया था ना, ये जुबान पे रहना चाहिए, जैसे मैं पूछूं तुरंत पलट दो फट से। चलो कितना आएगा, अगर गुणा भाग किए तो मान लो गए, गए सिलेक्शन नहीं हुआ, नहीं होगा, बुरा मत मानना। ये छोटी छोटी चीजें याद होनी चाहिए क्योंकि टाइम बहुत कम है जिंदगी में। वो बटल दीजिए, ठीक है, समझ गए ना? चलो आगे बढ़ो। चलो सभी बताओ जल्दी से। सबसे पहले जवाब आया हरिओम का। हरिओम जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे। Sunita Kumari, what are you teaching? Sunita ji देखो मुझे इंग्लिश नहीं आती है, आप कहीं जाओ दूसरी जगह देखो। हाँ मतलब तो मैं आपका समझ पा रहा हूँ, लेकिन हमारे स्टूडेंट इतने छद्दर टाइप के हैं ना, वो हिंदी नहीं समझते, इंग्लिश की बात छोड़ो।
अब मैंने जो वर्ड बोला इसका मतलब ही नहीं समझ पाएंगे, बस यही जानेंगे कुछ गलत बोला, बस इससे आगे नहीं समझ पाएंगे वो। ओम राम मेघावल, रण विजय, ठीक है, आ, रामा देवी, पिंटू राय, नोट्स का पीडीएफ मिलेगा? अभी सिंह, चलो ठीक है। ये वैसे ही हैं जैसे ऐसे समझ लो इनको कि बचवा क्या किया, बड़ा हो गया। पहले बाप क्या करते थे भैया, पापा खेती खेत करके जोत के, भाई हमारे पापा भी यही करते हैं, बच्चे को पढ़ाते तो चला गया इलाहाबाद पढ़ने, हाँ वहाँ से पढ़ के आया या दिल्ली चला गया, वहाँ से बोला पापा क्या कर रहे हैं, भैया घास छील रहे हैं, daddy what are you doing, कहेंगे ससुरा नहीं तो, मतलब पढ़ाए लिखाए हम, वहाँ चला गया ऐसी भाषा बोलने लगा, समझे में ना आवा, वही हाल है। हाँ यहाँ तो हम मैथ पढ़ा रहे हैं, इतना देर से सब पढ़ रहे हैं, अब तुम यहाँ आके कह रहे हो what are you teaching, what are you doing, तो आगे क्या महसूस होगा। चलो देखो इधर, समझो इधर साइड में आप लोग, तो भाई ऐसा नहीं कि तुम्हें नहीं मालूम चल रहा, गिनती लिख रहे हैं, अमेरिका वाला होगा वो भी जान जाएगा मैथ है। हाँ अरे ब्रिटेन वाले सब पढ़ते हैं हमें, उन लोगों को भी पता है मैथ है, ये पूछ रही क्या पढ़ा रहे हैं। देखो इधर साइड में ये हो गया ना, आप लोग इसका कर लोगे, जो लोग इसका बता रहे थे ठीक है, बानबे इकसठ होगा, सही है इसका भी। अच्छा एक बात बताओ इधर साइड में, चौबीस का क्या होगा, चौबीस का क्या होगा बताओ, याद कियो ना आप सभी? यदराम यदु, अंकित कुमार, जा रही, कौन जा रहा भाई, जाओ नहीं, देखो इधर समझो, ये मैं आपको याद करवाया इसलिए पूछ रहा हूँ, कल मैंने लिखाया था इसका घन क्या होगा, चलो बताओ। अरे ऐसे छोटा सा बता दूं जो मुझे आता है, तीन का घन जैसे जानते हो ना सत्ताईस होता है, बस वैसे इसका भी होता है, वैसे इसका भी, इसका भी, सबका ये याद होना चाहिए आप लोगों को, अगर ईमानदारी से पढ़ना चाहते हो तब, ठीक ना। परदुम यादव आपका नाम तो मैं बहुत लेता हूँ, सोते जागते उठते बैठते मैं आप ही का नाम लेता रहता हूँ, लेकिन आप सुनते नहीं हो, दिक्कत तो ये है। जैसे सुने हो ना कि तुम मुझे कितना याद करते हो, सुने हो कि नहीं, कोई पूछा है कि नहीं आज तक तुमसे, तो क्या बताते हो? बस जितनी बार सांस लेते हैं उतनी बार याद करते हैं। अब पता नहीं कभी नाम आता भी है भूल से या नहीं आता, वो अलग बात। देखो इधर साइड में अब हम क्या करने वाले थे, कुछ क्वेश्चन करने वाले थे, बात बहुत सारी हो गई। हाँ तो तैंतीस पचहत्तर, अब इसका बिना गुणनखंड किए नहीं होगा। देखिए समझिए, सबसे पहले कैसे करेंगे इसका आंसर कोई बताएगा मुझे क्या? कोई इसका आंसर मुझे बताएगा कितना आएगा भाई? कोशिश कर लो एक बार।
देखो मुझे पता है अधिकतर लोग बता दिए, सपनों में भी याद करते हैं, अच्छी बात। सैंतीस पचहत्तर। सबसे पहले इसको देखो प्यार से, नंबर को, संख्या को देखो, मुझे नहीं देखो। ये है थ्री थ्री सेवन फाइव। इसका लास्ट अंक देख करके इसके हाव भाव से लग रहा कि ये विषम संख्या है, है भी, सीधी सी बात है। ये क्या है, विषम संख्या है ना। आप इन लोग को लाइक वाइक करवाइए, शेयर करवाइए यार, ठीक ठाक कर रहे हो बैठ के यार, हाँ करो कम से कम दो चार बार कमेंट, लाइक करें, शेयर करें, आप यही करिए बस, दूसरा कुछ मत करिए। और ये सुनने वाले हैं नहीं। देखो ये ठीक है, ये विषम संख्या है, और क्या ये भाज्य है कि अभाज्य है, इसको कैसे जानोगे? देखो सम विषम की तो हम लोग जानते हैं, हाँ सम विषम की तो हम लोग जानते हैं। यार भाई डिस्टर्ब कर देता है ये यार, तुम क्या कर रहे हो बैठ के, हाँ ये लाइक एंड शेयर करें, तुम ना हिंदी लिख रहे हो शुद्ध, ना इंग्लिश लिख रहे हो, या तो इंग्लिश लिखो शुद्ध शुद्ध या हिंदी लिखो। लाइक और शेयर करें, या फिर तुम इंग्लिश में टाइप करो। तुम भी उसी की तरह इंग्लैंड से आए हो, जैसे अभी कमेंट कर रही थी, लिख दो, तुम छोटा बड़ा लिख रहे हो और वर्ड लिख रहे हो इंग्लिश वाला। देखो समझो इधर साइड में सैंतीस पचहत्तर ना, ये एक विषम संख्या है लेकिन भाज्य है। कटेगी किससे? तीन से। तीन से काट के देखो, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूना छह, तीन पच्चे पंद्रह, तीन से कटेगी ना। संतोष वर्मा जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। अभाज्य नहीं है, भाज्य है भैया, भाज्य है। आदित्य जी ठीक है, आदित्य भोजपुरिया, मुनव्वर अली। चलो देखो इधर साइड समझो, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूना छह, तीन पच्चे पंद्रह। अब क्या करोगे आगे बोलो, समझो। फिर इसको तीन से काटेंगे, तीन से ये कट जाएगा, तीन त्रिका नौ, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पच्चे पंद्रह। समझ में आ रहा ना, सभी को समझ में आ रहा है? अब मुझे ये बताओ किससे कटेगा तीन सौ पचहत्तर? हम्म, ये सही काटा हूं क्या मैंने? तीन त्रिका नौ, ये हो गया इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पच्चे पंद्रह, ठीक है। किससे कटेगा अब? सुरेश मीना, क्लास देखो प्यार से, ठीक है, क्लास देखो प्यार से आप लोग। अब फिर ये तीन से कटेगा, तो तीन एकम तीन और ये तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह। अब देखो आप सभी परिचित हो 125 से, सभी जानते हो इसके बारे में ना। 125 का क्या होगा बच्चा, ये किससे कटेगा? पांच से कटेगा, 25 आएगा, फिर से पांच से काटोगे और फिर से पांच से कटेगा। अब मैं बहुत लंबा नहीं बताऊंगा क्योंकि टाइम ओवर हो गया आज की क्लास का। तो ये तीन तीन का जोड़ा बनता है और एक थी पांच का जोड़ा बनेगा, एक थी तीन का बनेगा। तो फाइनल में तीन गुणा पांच, मैं शॉर्टकट में लिख दे रहा हूँ, पंद्रह इसका आंसर आएगा। समझ गए ना? जो एक लाइन बढ़ाना चाहते हैं वो ऊपर सभी गुणनखंड को एक बार में लिख सकते हैं, लेकिन देखो मैं आदत से मजबूर हूँ, मुझे लिखना पड़ेगा क्योंकि बहुत से हमारे कमजोर स्टूडेंट भी होते हैं।
जो काफ़ी परेशान हो जाते हैं। देखो समझो, ये मैं कुछ नहीं छोड़ रहा हूँ, पूरा लिख दे रहा हूँ, लिखो। ये तीन गुणा तीन और फिर ये पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, ये जोड़ा बना लो, तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह। ये फाइनल आंसर हो गया, मैंने सब कुछ लिख दिया, इसमें कुछ नहीं छूटा है। यहाँ तीन लिख लेना, समझ में आया ना। ये हो गया क्या, ये हो गया cube root, cube root means घन मूल। तो साथियों दस बजे से आपकी डीएलएड की क्लास चलेगी। जो भी छात्र डीएलएड यानी कि बीटीसी के थर्ड सेमेस्टर में है वो लोग आ जाएंगे रात के दस बजे से लाइव चलेगा उनके लिए विशेष रूप से। और याद रखेंगे क्लास सबके लिए होगी, जो पढ़ाया जाएगा बिल्कुल बेसिक होगा, जो पढ़ाया जाएगा बिल्कुल बेसिक होगा, समझ रहे हो ना सभी बच्चे, जो पढ़ाया जाएगा बिल्कुल बेसिक होगा। तो अगर आपको मैथ सीखना है तो आप जरूर देखें, समझ रहे हो ना। रात दस बजे वाली क्लास भी देखना, अगर आपको मैथ सीखना है तब जरूर देखना। और सभी साथी चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल देर ना करें, जिससे कि उनको अगली क्लास मिल सके। रात के नौ बजे से सोमवार से शुक्रवार तक मंडे टू फ्राइडे लाइव होता है, सैटरडे को टेस्ट होता है, संडे को बकैती होती है। हाँ, सातों दिन का हिसाब है ये। बकैती का मतलब स्टूडेंट के सवाल होते हैं, जवाब वही दिया जाता है जो बच्चे पूछते हैं, बाकी फालतू की बात नहीं होती है। हाँ, शादी वादी की बात हो जाती है, अलग बात है, समझ रहे हो ना। चलो तो फिर आज का सेशन बंद करते हैं। रात के दस बजे से आ जाना सभी। और जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं भैया, एक बार फिर से बोल दूं, अगर बच्चा पढ़ना चाहते हो तो कर लो, क्योंकि रिक्वेस्ट करने से तुम मानते हो नहीं, तो पढ़ना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर लो।